नमस्कार, मैं हूँ Mr. Stock तो दोस्तो शेर बजार के बाद होने के बाद Yes Bank को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई हैं इसका असर हमें Yes Bank के शेरों पर देखने को मिल सकता है दरसल Bank ने गुरुवार को शेर बजार को जानकारी दिये की इंडिया रेटिंग ने Bank के बाद के रेटिंग को अपग्रेट कर दिया है और आउटलुक को स्टेबल पर बनाए रखा है चले अब जानते हैं कि आखिर के इस तरीके का बदला हुआ है रेटिंग में तो दोस्तो शेर बैंग ने जानकारी दिये कि इंडिया रेटिंग ने उसके Infrastructure Bond और Basel 3 TIA 2 Bond की रेटिंग को अपग्रेट कर दिया है बता दे कि Infrastructure Bond की रेटिंग को अपग्रेट कर INDA कर दिया है जो इससे पहले INDA- था दोस्तो बाद के आउटलुक को स्टेबल पर बनाए रखा गया है वहीं Basel 3 TIA 2 Bond की रेटिंग को भी अपग्रेट कर INDA कर दिया है जो इससे पहले INDA- BBB Plus था वहीं इसके आउटलुक को भी स्टेबल पर बनाए रखा गया है दोस्तो बता दे कि रेटिंग को अफग्रेट करने से लोगों का नजर ये S-Bank के उपर जाएगा और इसका मार्केट में अच्छा छबी बनेगा दोस्तो आप कमेंट करके बताई कि आपको इस कमपनी के शेर में यानि कि S-Bank के शेर में कितने का प्रॉफिट या फिर कितने का लॉस हो रहा है दोस्तो, अगर आपको जाना है कि कौनसे कमपणी का शेयर, कब आयकन है, फिर कौनसे कमपणी का शेयर कब सेल करना आतो, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं. तो दोस्तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही, मिलते नेक्स वीडियो में.